देखो बच्चों, जब हम लोग इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की बात करते हैं तो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर प्योर सेमीकंडक्टर होते हैं, बट इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के साथ प्रॉब्लम ये होती है कि जो उनकी कंडक्टिविटी होती है वो टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। अगर बॉन्ड टूटेगा तो इलेक्ट्रॉन और होल पेयर मिलेगा, अगर बॉन्ड नहीं टूटेगा तो इलेक्ट्रॉन और होल पेयर नहीं मिलेगा। बट एक्चुअल में क्या है कि टेम्परेचर पे डिपेंडेंसी हमारे लिए काफ़ी ठीक नहीं है, इसलिए हम क्या करते हैं, सेमीकंडक्टर में डॉपिंग करते हैं। क्या करते हैं? डॉपिंग। अभी डॉपिंग क्या होता है? देखो बच्चों, आप लोगों ने नाम सुना होगा ये चीज़ का, ओलंपिक वगैरह में क्या होता है, जब कभी प्लेयर्स जाते हैं तो उनका डॉपिंग टेस्ट किया जाता है। डॉपिंग टेस्ट का मतलब क्या होता है, उनकी खून की जांच की जाती है और ये पता लगाया जाता है कि उनके खून में कोई ऐसा मटेरियल तो नहीं डाला गया है जो उनको कुछ टाइम के लिए स्टेरॉइडल फॉर्म में एनर्जी क्या कर दे, बूस्ट कर दे। मतलब डॉपिंग का एक्चुअली मतलब ये होता है कोई चीज़ जो इम्प्योर हो, इम्प्योर चीज़ हो या फिर कुछ एडिशनल मटेरियल तो नहीं डाला गया। अब यहाँ पर डॉपिंग का मतलब क्या होता है, यहाँ डॉपिंग का मतलब ये होता है कि आमतौर पे इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर क्या होता है, सिलिकॉन या जर्मेनियम का टेट्रावेलेंट क्रिस्टल होता है। अगर आप उस टेट्रावेलेंट क्रिस्टल में उसके अलावा कोई चीज़ डालते हो, मतलब सिलिकॉन या जर्मेनियम के अलावा और कोई चीज़ बाहर से ऐड करते हो, तो इसे क्या कहा जाता है, डॉपिंग। अब डॉपिंग करने से क्या होता है बच्चे, डॉपिंग मतलब कुछ चीज़ आप अलग से डाल रहे हो तो उससे कंडक्शन को इम्प्रूव किया जा सकता है। किस प्रकार किया जा सकता है, जब हमारे पास कोई क्रिस्टल होता है, जैसे मान लो सिलिकॉन या जर्मेनियम का क्रिस्टल होता है, तो हम आमतौर पर डॉपिंग करते हैं, मतलब सिलिकॉन या जर्मेनियम के अलावा कुछ और मेटल ऐड करते हैं। आमतौर पर वो दो टाइप के मेटल होते हैं, एक होते हैं पेंटावेलेंट एलिमेंट्स ऐड करते हैं, वो एलिमेंट जिनकी वैलेंसी क्या होती है, पाँच होती है, और कई बार हम लोग ट्राइवेलेंट एटम्स डॉप करते हैं जिनकी वैलेंसी क्या होती है, तीन होती है। अब इस डॉपिंग से क्या असर पड़ता है ये हम आपको बताते हैं। देखो जैसे मान लो हमारे पास ये है सिलिकॉन, अब सिलिकॉन कैसा एटम होता है, ये कैसा एटम होता है, टेट्रावेलेंट होता है। कैसा होता है, टेट्रा। टेट्रा मतलब जिसकी वैलेंसी क्या हो, चार हो। तो इस तरीके से सिलिकॉन रहता है। बट एक्चुअली क्या होता है, सिलिकॉन के सारे के सारे इलेक्ट्रॉन आमतौर पे किसमें चले जाते हैं, बॉन्ड बनाने में चले जाते हैं। मतलब उसके पास कोई भी इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं बचता। अगर उसको कोई इलेक्ट्रॉन फ्री चाहिए तो क्या, क्या होता है, तो बॉन्ड टूटना चाहिए। अगर कभी बॉन्ड टूटा, जैसे मान लो ये बॉन्ड है, अगर ये कभी बॉन्ड टूटेगा तो बॉन्ड टूटने के बाद ही इसके पास एक इलेक्ट्रॉन और एक होल मिलेगा इसको, वरना इसके पास कंडक्शन के लिए कुछ भी नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हम क्या करते हैं बच्चे, इस, इस क्रिस्टल में जैसे यहाँ पे चार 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 सारे के सारे टेट्रावेलेंट है, मान लो हमने यहाँ बीच में कहीं कहीं पांच वैलेंसी वाला ड्रॉप कर दिया, यहाँ पांच वैलेंसी वाला ड्रॉप कर दिया।
पाँच वैलेंसी मतलब जिसके आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हो? पाँच, मतलब पेंटावेलेंट। जैसे मान लो हमने यहाँ क्या डॉप कर दिया पेंटावेलेंट, तो पेंटावेलेंट में क्या कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? पाँच होंगे। तो चार इलेक्ट्रॉन तो बॉन्ड बनाने में चलेगा और इलेक्ट्रॉन खाली बच गया। अब ये खाली इलेक्ट्रॉन क्या करेगा? ये क्या करेगा? कंडक्शन में हेल्प करेगा। तो मतलब इसका मतलब हमने क्या किया कि जैसे चार जो इलेक्ट्रॉन थे उनको तो हमने बॉन्ड बनाने में बिजी कर दिया, बट एक इलेक्ट्रॉन हमको एक्स्ट्रा मिला, तो कंडक्शन हमारा जो कंडक्शन होगा वो क्या हो जाएगा? बच जाएगा, मतलब बढ़ जाएगा। और बढ़ने के साथ साथ टेम्परेचर पे इंडिपेंडेंट भी हो जाएगा। किस पे इंडिपेंडेंट? टेम्परेचर। खैर वैसे ऐसी बात नहीं है, टेम्परेचर पे डिपेंडेंसी फिर भी रहेगी। कैसे रहेगी? देखो जैसे मान लो ये हमारा है, हमने यहाँ पेंटावेलेंट इम्प्योरिटी डाल दी, मतलब पाँच वैलेंसी वाला कोई एलिमेंट डाल दिया। पाँच वैलेंसी वाला एलिमेंट जैसे मान लो फॉस्फोरस या आर्सेनिक, इसके एग्जाम्पल है। तो अब आपके पास क्या है कि यहाँ पर फिलहाल देखो तो एक इलेक्ट्रॉन है, अभी हम इसमें दिखा रहे हैं, वैसे क्रिस्टल में बहुत सारा होता है, कहीं चार कहीं पाँच, कहीं कहीं पाँच वाले अडॉप्ट कर दिए जाते हैं, ठीक है। अब होगा क्या कि जैसे क्या यहाँ पे सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन होगा? नहीं, जैसे मान लो हीट हुई और ये बॉन्ड टूट गया, तो इस बॉन्ड टूटने से एक इलेक्ट्रॉन और एक होल मिलेगा। तो एक तो हीट की वजह से तो चार्ज कैरियर मिलेंगे ही मिलेंगे, साथ में जो चार्ज कैरियर अनबॉन्डेड रह गया, जैसे इलेक्ट्रॉन अनबॉन्डेड रह गया तो ये भी मिलेगा, और हीट की वजह से जो बॉन्ड टूटा वो भी साथ साथ में मिलेगा। तो जैसे मान लो लेटेस्टिक यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन फालतू बचा हुआ और एक बॉन्ड टूट गया, तो कितने इलेक्ट्रॉन मिले? टू इलेक्ट्रॉन और वन होल। मतलब ये तो जस्ट एग्जाम्पल दे रहे हैं, मतलब ऐसा नहीं होता क्रिस्टल में तो हज़ारों इलेक्ट्रॉन और हज़ारों होल्स होते हैं, लाखों की तादाद में होते हैं, बट ये बताने का एक जरिया है। अब अगर हम किसी क्रिस्टल में पाँच वैलेंसी वाला डालते हैं, पेंटावेलेंट एलिमेंट को डॉप करते हैं, तो डॉपिंग के बाद हम उसको इंट्रिंसिक नहीं कहते, क्या कहते हैं? एक्सट्रिंसिक कहते हैं। क्योंकि चाहे आप, चाहे आप तीन वैलेंसी वाला डॉप करो, चाहे पा-, पाँच वैलेंसी वाला डॉप करो, आपने डॉपिंग की है तो इंट्रिंसिक नहीं कहलाएगा, क्योंकि अब वो प्योर नहीं रहा। क्योंकि इंट्रिंसिक semiconductors क्या होते हैं? प्योर सेमीकंडक्टर होते हैं। डॉपिंग के बाद वो क्या हो जाता है? इंप्योरिटी ऐड हो जाती है। तो इंप्योरिटी ऐड होने के बाद आप उसको extrinsic semiconductor करोगे। और एक्सट्रिंसिक में भी जैसे अगर आपने यहाँ पे पाँच वैलेंसी वाला डाला, तो जब हम पेंटावेलेंट की डॉपिंग करते हैं तो उसको n type extrinsic semiconductor कहा जाता है। क्या कहा जाता है? N type extrinsic semiconductor. अब आपके पास जो यहाँ पे मैंने ये फिगर बनाई हुई है, ये पहला तो ये extrinsic semiconductor है। कैसे? क्योंकि इसमें चार वैलेंसी के अलावा कोई और भी एलिमेंट है, चाहे वो तीन वाला हो चाहे पाँच वाला हो, वो तो बात, बात की है, तो ये एक्सट्रिंसिक हो गया। अब एक्सट्रिंसिक में ये n-type है या p-type है ये कैसे पता चलेगा? इसमें जो है डॉपिंग की है वो कौन सा है? पेंटावेलेंट है, पाँच वैलेंसी वाला है, तो इसको हम क्या कहेंगे? n-type. अब इसका नाम n-type क्यों पड़ा? देखो बच्चे, अब जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ इलेक्ट्रॉन्स की संख्या ज़्यादा है या होल्स की संख्या ज़्यादा है? बाद में देखो ओवरऑल इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या है, जैसे मान लो ज़्यादा है, ये तो हम जस्ट एग्जांपल ले रहे हैं। अगर आप ओवरऑल देखो तो इलेक्ट्रॉन भी होंगे कई सारे, कई सारे होल भी होंगे, बट इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होगी, ज़्यादा होगी। और इलेक्ट्रॉन का चार्ज कैसा होता है, नेगेटिव, इसलिए इसका नाम हमने दे दिया है n-type extrinsic semiconductor. तो इसका मतलब कि जैसे मान लो आपके पास कोई प्योर सेमीकंडक्टर, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर है, आप उसमें पेंटावेलेंट इंप्योरिटी डॉप करते हो, पेंटावेलेंट मतलब आर्सेनिक, फॉस्फोरस वगैरह कुछ डॉप करते हो, तो डॉपिंग करने से क्या होगा, डॉपिंग करने से इलेक्ट्रॉन्स की संख्या ज़्यादा हो जाएगी, मतलब number of, number density of electron किससे ज़्यादा हो जाएगा, होल से ज़्यादा हो जाएगा। जैसे यहाँ देखो, यहाँ जैसे मान लो एग्जाम्पल लिया हमने, दो इलेक्ट्रॉन है और एक क्या है, एक होल है, और इससे क्या होगा कि डॉपिंग करने से हमें हमारा कंडक्शन बढ़ जाएगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ जाएगी, और दूसरा फायदा ये होगा कि हमें कंडक्शन के लिए टेम्परेचर पे डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा, सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा। और यहाँ पर आप देखो तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन मेजोरिटी में है, होल्स मेजोरिटी में, तो मेजोरिटी चार्ज कैरियर क्या है यहाँ पर, इलेक्ट्रॉन्स है। अच्छा मुझे एक और चीज़ बताना, जैसे हमने किसी क्रिस्टल में डॉपिंग की, तो अगर मैं डॉपिंग ज़्यादा करूँगा तो कुछ फ़र्क पड़ेगा कंडक्शन पे?
यस
डॉपिंग ज़्यादा करूँगा, जैसे मान लो एथलीट है, ज़्यादा दवाई खा लेगा तो उस, उस पर असर ज़्यादा होगा। तो जितनी ज़्यादा हम डॉपिंग करेंगे उतना ही उसका कंडक्शन आपको इंक्रीज देखने को मिलेगा, क्योंकि जितनी ज़्यादा डॉपिंग होगी उतना ज़्यादा चार्ज कैरियर बढ़ जाएगा। तो ये वाला जो सेमीकंडक्टर हुआ, ये क्या हुआ, n-type extrinsic semiconductor. अब p type extrinsic semiconductor क्या होता है, देखो बच्चे, p type extrinsic semiconductor हम थोड़ा सा दिखा देते हैं इसमें आपको। दिखने में ऐसा ही होता है, बट इसमें क्या होता है, पेंटावेलेंट की डॉपिंग नहीं करते हम, पेंटावेलेंट की जगह हम लोग जो डॉपिंग करते हैं वो ट्राइवेलेंट की करते हैं, तीन वैलेंसी वाला डालते हैं, तीन वैलेंसी। अब तीन वैलेंसी की डॉपिंग करने से क्या होगा हम बताते हैं आपको इसके बारे में, ट्राइवेलेंट डॉपिंग करने से। अब देखो अच्छा, यहाँ पर एक अब देखो होगा क्या, यहाँ पे अब ऑक्टेव नहीं बनेगा, क्या नहीं बनेगा, ऑक्टेव, क्योंकि तीन वैलेंसी है, चार होगा तो ही ऑक्टेव बनेगा, मतलब। तो इसमें यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर एक तरीके से अगर इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट नहीं है तो इलेक्ट्रॉन का जो एब्सेंस होगा, मतलब एक तरीके से इलेक्ट्रॉन के एब्सेंस को हम कहेंगे होल, ठीक है। अब देखो अच्छा होगा क्या कि इलेक्ट्रॉन्स की एब्सेंस की वजह से जो होल बनेगा, वो होल जो होगा, मतलब जो एक तरीके से अपॉर्चुनिटी होगी, वो उसकी वजह से कंडक्शन में आपको इंक्रीज देखने को मिलेगा। खैर वैसे मैं एक चीज़ बताऊं, मतलब जो होल वाला कॉन्सेप्ट है उसको समझाना थोड़ा सा अजीब होता है क्योंकि लोग बच्चे समझते नहीं। थोड़ा सा होल वाला कॉन्सेप्ट ना इसे थोड़ा ऐसे समझो, बताते हैं। जैसे मान लो ये बच्चे एक एक करके बैठे हुए हैं यहाँ पर, ठीक है। अब सारी की सारी अगर डेस्क भरी हुई है यहाँ, ठीक है, तो मूवमेंट पॉसिबल नहीं है। जैसे मान लो कोई बच्चा इधर जाना चाहता है, कोई उधर जाना चाहता है, आपस में चेंज करना चाहता है, बट मान लो इसमें से एक खाली है, अब एक खाली है तो ट्रांजिशन क्या है, पॉसिबल है। जो खाली जगह है वो एक आ जाएगा, दूसरा उस जगह पर आ जाएगा। मतलब क्या है, खाली जगह से ट्रांजिशन करने में क्या मिल जाती है हमें, है ईजी हो जाता है। अब जैसे मान लो आप कहीं ऐसी जगह पे हो, मेट्रो ट्रेन में हो, मेट्रो ट्रेन में बिल्कुल जगह ही नहीं है, अब जगह ही नहीं है तो कोई उतर नहीं पाएगा, कोई चढ़ नहीं पाएगा, थोड़ी सी खाली जगह छोड़ रखी है तो जो बंदा होगा उस खाली जगह से चला जाएगा और खाली जगह से आ भी जाएगा। तो मतलब खाली जगह या वैकेंसी होना ज़रूरी होता है। बट यार इसको ज़्यादा डिटेल में मत जाना, बस ऊपर ऊपर से देख लो। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर भी कंडक्शन ज़्यादा बढ़ने मतलब बढ़ता हुआ देखने को मिलता है, बट यहाँ पर थोड़ा सा फ़र्क ये हो जाता है कि हम ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटी डाल रहे हैं जो कि इंडियम या एल्यूमिनियम हो सकती है और भी कोई हो सकती है। अब यहाँ पर क्या होगा, जैसे एक होल मिल गया हमको और अगर एक बॉन्ड टूटा, जैसे मान लो कोई बॉन्ड टूटा, तो एक इलेक्ट्रॉन और क्या मिलेगा, एक होल मिलेगा। तो कितने होल हुए, होल की संख्या ज़्यादा हुई, इलेक्ट्रॉन की कम हुई, तो होल मेजॉरिटी बन गए और इलेक्ट्रॉन क्या हो गए, माइनॉरिटी। होल्स की संख्या ज़्यादा है इलेक्ट्रॉन से और मेजॉरिटी क्या हो गए, होल्स हो गए। तो इस तरीके से हम इसको डिफाइन करते हैं। और चाहे आप पेंटावेलेंट की बात करो चाहे ट्राइवेलेंट की बात करो, दोनों ही एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर है। मतलब जो चाहे ट्राइवेलेंट डॉपिंग करो चाहे पेंटावेलेंट डॉपिंग करो, दोनों में आप डॉपिंग तो कर ही रहे हो। डॉपिंग करने से क्या बन जाएगा, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। बस यही है कि अगर आप पेंटावेलेंट डॉप करते हो तो उसको हम n-type बुलाते हैं, और अगर ट्राइवेलेंट डॉप करते हो तो उसको हम क्या बुलाते हैं, p type बुलाते हैं। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है बच्चों, कोई डाउट?